Surface mount device SMD resistors electronic घटक हैं जिनका उपयोग सर्किट में विद्युत प्रवाह को सीमित करने के लिए किया जाता है। वे अपने छोटे आकार और सपाट, आयताकार आकार की विशेषता रखते हैं, जो उन्हें प्रिंटेड सर्किट बोर्ड्स पीसीबी पर सतह माउंट तकनीक एसएमटी सोल्डरिंग के लिए उपयुक्त बनाता है। SMD resistors विभिन्न पैकेज आकारों और सामग्रियों में आते हैं, लेकिन वे सभी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में रेजिस्टेंस प्रदान करने के एक ही मूल उद्देश्य को पूरा करते हैं। SMD resistors का मूल्य आमतौर पर इसकी सतह पर प्रिंटेड तीन या चार अंकों के कोड द्वारा दर्शाया जाता है। इस कोड से रेजिस्टर्स मान की व्याख्या और गणना करने का तरीका यहाँ बताया गया है। तीन अंकीय कोड। सबसे आम SMD resistors मान एन्कोडिंग तीन अंकीय कोड का उपयोग करता है। पहले दो अंक महत्वपूर्ण अंक दर्शाते हैं और तीसरा अंक मल्टीप्लायर दर्शाता है। इंपॉर्टेंट फिगर्स, पहले दो अंक, ये अंक रेसिस्टर्स के प्राथमिक मूल्य को दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए, यदि कोड 473 है तो इसका अर्थ है सैंतालीस ओम सैंतालीस ओम। गुणक, तीसरा अंक, यह अंक 10 की घात को दर्शाता है जिससे महत्वपूर्ण अंकों को गुणा किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए, यदि कोड 473 है तो गुणक तीन है, इसलिए आप सैंतालीस को 10 to the power of three से गुणा करें, जिसके परिणामस्वरूप सैंतालीस हज़ार ओम या सैंतालीस किलो ओम प्राप्त होगा। तो उदाहरण 473 में रेसिस्टर का मान सैंतालीस किलो ओम है। चार अंकीय कोड, कुछ SMD प्रतिरोधक चार अंकीय कोड का उपयोग करते हैं, जो अधिक सटीक प्रतिरोध मान प्रदान करता है। इस कोड में पहले तीन अंक महत्वपूर्ण अंकों का प्रतिनिधित्व करते हैं और चौथा अंक गुणक का प्रतिनिधित्व करता है। महत्वपूर्ण आंकड़े, पहले तीन अंक, ये अंक अवरोधक के प्राथमिक मूल्य को दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए, यदि कोड 102 है तो इसका मतलब 10 ओम 10 ओम है। गुणक, चौथा अंक, यह अंक 10 की घात को दर्शाता है जिससे महत्वपूर्ण अंकों को गुणा किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए, यदि कोड 1021 है तो गुणक एक है, इसलिए आप 10 को 10 कैरेट 1 से गुणा करते हैं, जिसके परिणामस्वरूप 100 ओम या 100 ओम प्राप्त होता है। तो उदाहरण 1021 में अवरोधक का मान 100 ओम है।